नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. धनु राशि वालों, जीवन में तकलीफें तो बहुत मिलती है भर भर कर, पर जो खुशियां हैं आखिर वो आपसे क्यों रूठ जाती है, कभी सोचा है आपने? आज हम आपको कोई ज्योतिषी उपाय भी नहीं बताएंगे और ना ही ज्योतिष पर आधारित कुछ भी बातें बताएंगे। आज हम सिर्फ आपको मोटिवेट करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि खुशियों को नज़र अक्सर लग जाती है और यही सबसे बड़ी जो हमारे जीवन में परेशानी होती है उसका कारण है। लेकिन कभी-कभी कुछ बातों को लेकर हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और कभी-कभी परेशानियों में भी अच्छी चीज़ें ढूंढकर उस पर अमल करके आगे बढ़ जाते हैं। यानी वक्त तो यूं ही चलता रहेगा, कभी अच्छा कभी बुरा, लेकिन उसमें से जो एक सही रास्ता निकाल निकालने, ये आपको खुद करना है, कोई और नहीं करता किसी की मदद। अब आप बैठे हुए हो, बैठे-बैठे योगाभ्यास कर लो, अनुलोम विलोम कर लो, तो ये आपके लिए है। अगर आप बैठे-बैठे थोड़े से प्रभु का स्मरण कर लो तो वो आपके लिए है। आप बैठे-बैठे मोबाइल में गेम खेल रहे हो, अगर इस समय अपने टैलेंट को निखार लिए तो ये आपके लिए है। तो जीवन में क्या करना ये आपको तय करना है, पर कर्मों का फल भी हमें मिलता है। ग्रहों की चाल जीवन में उथल-पुथल तो मचाती है। अक्सर आप दर्शकों का कहना है, आप जो गलत बताते हो, जो बुरा होना बताते हो, वो तो हो जाता है, पर अच्छा होता नहीं। अब ये क्या है? यही तो है खेल। और आज सिर्फ हम आपके जीवन के कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जो आपको थोड़ा सा राहत देगा। तो एक कहानी के माध्यम से थोड़ी सी आपको, हम आपकी परेशानी ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। वैसे तो एक बात हमेशा ही याद कीजिए, याद रखिएगा, आपको जो भी मिलता है ना, अच्छा या बुरा, उसमें आनंद ढूंढिए, उसमें सुकून ढूंढिए, उसमें अच्छी चीज़ें ढूंढिए। जो होता है अच्छे के लिए होता है, ऐसा सोचकर थोड़ा सा और आगे बढ़िए। वैसे तो हमें पता है जीवन में बहुत सारी तकलीफ़ें होती है, बहुत सारे समय ऐसे होते हैं जो लगता है जैसे जख्मों को और भी कुरेद रहा है, लेकिन एक समय ऐसा भी आता है जब वो जख्म भर जाते हैं, जब आपके मन के घाव भी भरने लगते हैं और आप एक बेहतर तरीके से राह पर आगे भी बढ़ जाते हैं। अब सुख दुख तो लगा रहता है, ये हर किसी के जीवन में चलता है। अब ऐसा नहीं है हम आपसे बातें कर रहे हैं तो हमारे यहाँ सब कुछ अच्छा है, आपसे बातें कर रहे हैं तो आपके यहाँ सब कुछ खराब है, ऐसा नहीं है। सबके जीवन में चलता है, लेकिन उसमें जो आप पॉजिटिव चीज़ें ढूंढोगे वो आपका है। जो तकलीफ़ में भी थोड़े से खुशी के पल ढूंढ ले, थोड़ी सी मुस्कुरा ले, यही तो आपका पल है। सुकून ढूंढिए। तो आज हम सिर्फ एक छोटी सी कहानी के माध्यम से आपको बताने चाहेंगे। तो ऐसे में चलिए शुरुआत शुरुआत करते हैं। कई बार क्या होता है ना, कि जीवन में जाने अनजाने बहुत सारी चीज़ें ऐसी घटने लगती है जिसका आपके वर्तमान जीवन से कोई लेना देना नहीं होता। तो ऐसे में कुछ चीज़ें सोच से परे होती है। एक गांव में एक ज़मींदार और एक मजदूर दोनों ही एक साथ मर गए। अब दोनों पहुंचे यमलोक। धर्मराज जमींदार से कहते हैं, आज से तुम मजदूर की सेवा करोगे, और मजदूर से कहते हैं, अब तुम कोई काम नहीं करोगे, यहाँ पर बस आराम से रहो। अब जमींदार हो गया परेशान। पृथ्वी पर तो बेचारा मजदूर जमींदार की दिन रात सेवा किया करता था, अब यहाँ सब उल्टा होने वाला था। तब जमींदार कहता है, भगवान यह सजा मुझे क्यों दिया आपने? मैं तो भगवान का परम भक्त हूँ, प्रतिदिन मंदिर जाता था, देसी घी का दिया जलाता था, लड्डू का भोग लगाता था, बहुमूल्य चीज़ें दान करता था, धर्म के तमाम आयोजन में किया करता था, फिर मुझे ऐसी सजा क्यों? धर्मराज ने मजदूर से पूछा, तुम क्या करते थे पृथ्वी पर? अब मजदूर कहता है, भगवान मैं तो ठहरा गरीब मजदूर, अब मेरे पास देसी घी कहाँ से आएगा जो मैं दिया जलाऊंगा। दिन भर जमींदार के खेत में मेहनत मजदूरी करता था और उसी में अब हम भगवान का स्मरण भी करते रहते थे, गुनगुनाते रहते थे, प्रभु को याद करते रहते थे। मजदूरी में भी जितना भी मिलता था उसी से अपने परिवार का गुजारा करते थे। मोह माया से दूर जब थोड़ा सा समय मिल जाता था तो फिर भगवान के मंदिर भी हो आया करते थे। कभी कुछ मांगा नहीं, कभी तेल बच गया घर में खाना बनाकर तो जाकर भगवान के मंदिर में दिया जला दी और बाद में वो दिया रास्ते पर रख देते थे कि आने जाने वाले लोगों को थोड़ा सा रोशनी मिल जाए। और ज़्यादा कुछ किया नहीं मैंने। अब धर्मराज जमींदार से कहता है, सुन लिया, सुन लिया ना मजदूर की बात? भगवान धन दौलत अहंकार से खुश नहीं होते। भगवान मेहनत, ईमानदारी और सच्चे दिल से याद करने वाले लोगों से प्रसन्न होते हैं। यह मजदूर होकर भी तुम्हारे खेतों में काम करके खुश रहता था, भगवान की आराधना करता था, जबकि तुम आराधना कम और धन पाने के लिए ज़्यादा करते थे। तुम मजदूरों से ज़्यादा काम लेकर कम मजदूरी देते थे। तुम्हारे इन्हीं कर्मों के कारण तुम्हें मजदूर का नौकर बनाया गया है, ताकि तुम भी एक नौकर के दुख दर्द तकलीफ को समझ सको। आप अपने कर्म फल से नहीं बच सकते। आप जहाँ भी जाते हैं, जो भी करते हैं, अपने कर्म को ही आपको भोगना पड़ता है। किसी भी दिन आपको आपके कर्म का फल पृथ्वी पर वहन करना ही पड़ता है। तो ऐसे में कर्म फल का आनंद लीजिए, अच्छे कर्म कीजिए। समस्याएं और दुख तो जीवन में यूं ही लगी रहती है, पर इन इन्हीं चीज़ों को अगर आप स्वीकार कर लेते हैं, इसी में खुशियां ढूंढकर खुश रहते हैं, तो आपसे ज़्यादा सुखी और जीवन में कोई हो ही नहीं सकता।
आपने बहुत बार देखा होगा, बहुत सारे लोग हैं, बुरे कर्म करते हैं, बड़े बड़े बंगलो हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, ढेर सारे नौकर चाकर हैं, लेकिन जो व्यक्ति ईमानदारी से काम करता है उसके पास कुछ भी नहीं है, वो मुश्किल गुजारा करता है। ये भी कर्म है। जो जैसा बोएगा वैसा ही पाएगा। वैसे तो हमारे ग्रंथ में, भगवत गीता में बहुत सारी विस्तार से बातें कही गई है, लेकिन बस इतना ही जान लें, जीवन में हम जो भोग रहे हैं हमारे द्वारा ही किए गए तमाम चीज़ों के फल भोगते हैं। क्या चाहिए, क्या पाना है, क्या करना है, ये तो आप तय करते हैं। क्या मिलेगा ये पहले से तय है, लेकिन फिर भी अगर आप सही प्रयास सही समय पर करते हैं तो आगे बढ़ जाते हो। आनंद ढूंढिए। तकलीफें तो देने के लिए हर कोई बैठा हुआ है, हर कोई, अपने से लेकर पराये तक, ऊपर से लेकर नीचे तक, घर से लेकर बाहर तक। लेकिन खुशियाँ आपको ढूंढनी होती है, खुशियाँ आपको कमानी होती है। तो इस समय हमारा टॉपिक ही यही है कि आपको बुरी चीज़ें तो आपको प्राप्त हो जाती है, पर अच्छी चीज़ें क्यों नहीं मिलती? मिलेंगी ना। आपने बहुत बार देखा होगा, अचानक से घर में कोई नया मेहमान आ जाता है और सब कुछ बरकत। कभी बच्चे छोटे जन्म ले लिए और घर में रास्ता ही ठाठ हो गया। कभी कभी तो शादी ब्याह हुआ और बरकत ही बरकत। ये क्या है? ये है आपके कर्म। जब आपके कर्म किसी और के कर्म से जुड़ जाते हैं और उसके कर्म आपके कर्म में प्लस प्लस हो गया तो वो प्लस ही होगा। ये बहुत लंबे चले गए, इतना लंबा हम नहीं जाएंगे। तो धनु राशि वालों, आप बिंदास हो, आप बहुत अच्छे हो। जीवन में हमेशा ही आपका ख्वाब ऊंचा है। घूमना फिरना, मस्त मौला अंदाज में जीवन जीना, ऐसे ही जीते रहिए। ज़्यादा ताम झाम के चक्करों में ना पड़े, परेशानियों में ना पड़े। और भले ही आपकी साढ़े साती अंतिम चरण में चल रही हो, 2022 जुलाई तक है, थोड़े से आपको तपा कर शनिदेव सोना बना रहे हैं, बन जाइए। साढ़े साती ढैया में एक अच्छी चीज़ होती है कि व्यक्ति को अपने परायों में अच्छे बुरे में भेद करना सिखा देता है। और कभी-कभी अगर साढ़े साती सही ढंग से काम कर जाए तो बहुत ऊंचाइयां दे जाता है। आकस्मिक धन, आकस्मिक नौकरी, जीवन में सब कुछ। तो ऐसे में कर्म फलदाता देने को आए तो हैं, और आपको तपाकर जब कुंदन बना रहे हैं तो आपको नौलखा हार ही बनना है। इससे कम नहीं, ज़्यादा तो हर हाल में बनना है।
उम्मीद है आप हमारे कहने का तात्पर्य समझ रहे होंगे। अच्छी चीज़ें भी मिलती है, पर वो आपको खुद मेहनत करनी होगी। अगर लगे कि बहुत प्रयास के बाद भी नहीं मिल पा रही, तब भगवान सूर्य की शरण में आइए, क्योंकि आपका भाग्योदय भगवान सूर्य ही करते हैं। सबसे पहली बात तो सलाह लेकर, बिना सलाह के मत पहनिएगा, एक माणिक्य या रूबी पहन लें और भगवान सूर्य की उपासना करें। जैसे कि रोज़ सुबह नहा धोकर, नहाते तो हर कोई हैं, एक लोटा जल में एक चुटकी रोली, ये आपको पूजा के दुकान में मिल जाएगा, रोली ही लिखा हुआ आएगा, थोड़ा सा डार्क रेड मैरून में आता है कलर, ऑरेंज मिक्स। तो इस रोली को एक चुटकी जल में डालें और भगवान सूर्य को अर्घ्य दें। इससे क्या होगा ना, किस्मत का साथ मिलेगा। संभव हो तो ओम आदित्याय नमः का जप करें, आप रोज कीजिएगा। यकीन मानिए अभी तक जो बुरा हो रहा है वो होना बंद हो जाएगा और जो किस्मत से आना है वो हर हाल में आएगा, क्योंकि भाग्योदय आपका सिर्फ भगवान सूर्य के हाथों में है, बाकी कहीं नहीं। तो जरूर करें। वैसे तो देवगुरु बृहस्पति की राशि है तो आपके ऊपर उनकी कृपा रहती है और तमाम मुसीबतों से आपको वो बचाए रखते हैं, सुरक्षित बनाए रखते हैं। ऐसा नहीं है कि आपके ऊपर मुसीबत नहीं आती, आती है, लेकिन वहाँ से आप बहुत ही अच्छे तरीके से, एक लगेगा जैसे आप दैव योग से बच गए, ऐसा आपके साथ होता है और अक्सर होता है। तो देवगुरु की राशि होने का यही एक फ़ायदा है आपके पास। वैसे तो धनु वालों, आपके बारे में हमने पहले भी बहुत कुछ विस्तार से बताया है, आज हमने फिर से आपको बताने की कोशिश की। वैसे भी सूर्य आपके करियर को भी निर्धारित करते हैं, तो सूर्य को मजबूत कीजिए ताकि आपका व्यापार, करियर सब कुछ आगे बढ़े। कभी-कभी क्या होता है ना कि जीवन में कुछ परेशानियां आ जाती है, जैसे शनिदेव और राहु एक साथ कुंडली में बैठ जाएं तब परेशानी, कभी मंगल शनि एक साथ बैठ जाएं तब परेशानी, क्योंकि अगर मंगल शनि एक साथ कुंडली में बैठ जाए धनु राशि वाले की कुंडली में, तो नौकरी में संकट बना रहता है, प्रॉब्लम रहती है और ऐसे में घर से दूर जाने पे फ़ायदा होता है। लेकिन अगर शनि राहु एक साथ बैठ जाए, नंदी योग बन जाए, तो भाई बहन का साथ नहीं मिलता और भाई बहन या तो होंगे ही नहीं, थोड़े क्रोधी भी हो जाते हैं। तो हालांकि आज हम ज्योतिष पे हमने कहा कि हम बात नहीं करेंगे, फिर भी बहुत सारी बातें हो गई। तो उम्मीद है आप हमारे कहने का तात्पर्य समझ रहे होंगे। कर्मों का फल, कभी-कभी ग्रहों का फल हमें मिल जाता है, लेकिन अगर आप सही भगवान को पकड़ के रहते हैं तो सही तरीके से आगे भी बढ़ जाते हैं। तो भगवान सूर्य के शरण में रहें, आपका कल्याण होगा। फिलहाल विदा लेंगे। पसंद आ रहा हो तो लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। हर हर महादेव। धन्यवाद।